हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे 3 नवंबर 2007 की इमरजेंसी के हवाले से।
मैंने इमरजेंसी डिक्लेयर की है।
3 नवंबर 2007 पाकिस्तान की तारीख के स्याह दिनों में से एक दिन, जब एक फौजी आमिर ने अपने इक्तदार को तूल देने के लिए आइन को मुअत्तल किया, अदलिया को मुकफ़्फ़िल किया और मीडिया पर कदर कदगन लगाई। इसके नतीजे में एक ऐसी तहरीक ने जन्म लिया जिसने पाकिस्तान में जमहूरियत की वापसी और आइन की बहाली में एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया। लेकिन इस अहम तहरीक के किरदार कहाँ गए, कहानी कहाँ गई, कहानी लिखने वाले कहाँ गए? कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि हम ही सो गए दास्तां कहते कहते? क्या ऐसा तो नहीं हुआ कि सिर्फ पेश मंजर बदला है, पसे मंजर वही है, पसे मंजर में अभी भी इमरजेंसी बाकी है? इस पर पाकिस्तान को सोचने की जरूरत है और सोच के आगे बढ़ने की जरूरत है। इस पर जरा सोचिएगा और हम प्रोग्राम में थोड़ा आगे बढ़ते हैं और आज की बिग स्टोरी के हवाले से बात करते हैं जो कि नवाज शरीफ की अदालत में पेशी और उनके बयानात के हवाले से है। जैसे जैसे एहतसाब का अमल आगे बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे नवाज शरीफ के लहजे में तलखी और उनके रवैये में जारहानापन भी नुमाया होता चला जा रहा है। आज नवाज शरीफ साहब की एहतसाब अदालत में तीसरी पेशी थी। कार्रवाई तो कुछ खास खास नहीं हुई, लेकिन जो बयानात थे नवाज शरीफ साहब के वो बहुत खास थे। उनके कुछ बयानात में तरदीद थी, कुछ बयानात में शिकवा था और कुछ बयानात में ढके छुपे लेकिन वाज़ेह पैगामात थे। जो नवाज शरीफ साहब की आज सहाफ़ियों से एक गुफ्तगू थी एहतसाब अदालत में पेशी के हवाले से, उसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट बातें उन्होंने बताई, एक तो उन्होंने कैटेगोरिकली खुली तरदीद की कि कोई नया एनआरओ नहीं हो रहा। इसके अलावा उन्होंने ये भी सवाल किया कि क्या सिर्फ हम इदारों से टकराव करते हैं, जो दूसरे नाम नहीं लिया उन्होंने इदारों का या किसी भी और चीज का या किसी भी और शख्स का। उन्होंने कहा कि क्या दूसरे जो हमसे टकराव करते हैं क्या उनके हवाले से बात नहीं करनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब ने आज नैब कोर्ट में पेशी के हवाले से यह सवाल भी उठाया कि इंसाफ के तकाजों की तौहीन कौन कर रहा है। साथ ही बता भी दिया कि तौहीन अदालत अंदर से भी होती है और बाहर से भी होती है। अब तौहीन अदालत अंदर से होना ये किसकी तरफ इशारा था, इस पर भी प्रोग्राम में सवाल उठाएंगे। नवाज शरीफ साहब ने यह भी मुतालबा किया कि मीडिया कौम को बताए कि अदालतों का आमिरों के साथ और सिविल हुकूमतों के साथ रवैया कैसा होता है, और ये बात बहुत खास पैराए में की 3 नवंबर 2007 की इमरजेंसी को 10 साल मुकम्मल होने के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज खास तौर पे हदफ तनकीद रही नवाज शरीफ साहब का जरदारी साहब से। नवाज शरीफ साहब इस हद तक खफा हैं कि एक सहाफी ने सवाल किया कि क्या आपके राब्ते हो रहे हैं जरदारी साहब से, तो नवाज शरीफ साहब ने जवाब दिया कि हम क्यों राब्ते करेंगे, नवाज जरदारी साहब तो हमें गालियां देते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। साथ ही उन्होंने जरदारी साहब पे यह भी इल्जाम लगा दिया कि वो किसी और को खुश करने के लिए हमें गालियां निकालते हैं। इसके अलावा जो एक बहुत अहम मुतालबा नवाज शरीफ साहब ने किया वो ये किया कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई को ओपन कर देना चाहिए। सवाल भी किया और सवाल में छुपा छुपा ये मुतालबा था कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई को ओपन क्यों नहीं होना चाहिए। इससे एक नई बहस छेड़ दी है नवाज शरीफ साहब ने कि क्या सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई को ओपन होना चाहिए। ये वो काउंसिल है जहां पे जजों का तकर्रुर होता है और जजों के हवाले से कोई भी मिसकंडक्ट या कोई भी केस या कोई भी करप्शन सामने आती है तो यहां पर उसका एहतसाब मुहासिबा किया जाता है। इसके अलावा फैक्टर आज की बिग स्टोरी में इंपॉर्टेंट ये भी है कि नून लीग ने, नवाज शरीफ साहब ने अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने का भी ऐलान कर दिया है और एबटाबाद से 12 नवंबर से उसका आगाज होगा। केपी से आगाज कर रही है नून लीग अपनी अवामी राब्ता मुहिम का और अपना सियासी पावर शो दिखाने के लिए। लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में जलसे कर रही है उससे फिर नून लीग को खदशात क्यों हैं, इन्हीं मामलात पे बात करेंगे। मेरे साथ है नून लीग के सीनियर मरकजी रहनुमा मुशाहिदुल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम मुशाहिदुल्लाह खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे।
वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया।
कल ख्वाजा आसिफ साहब ने जियो न्यूज पे हामिद मीर साहब को इंटरव्यू देते हुए कहा कि राबिते किए गए हैं आसिफ जरदारी साहब से। आज नवाज शरीफ साहब ने सहाफी के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि राबिते हम क्यों करेंगे, जरदारी साहब तो हमें गालियां देते हैं। ये तो बकौल शायर वो मामला हो गया कि आ, कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब, गालियां खा के बेमजा ना हुआ। मुशाहिदुल्लाह खान साहब,
नहीं, ये बेमजा कौन कौन नहीं हुआ ये मुझे बताइए। हेलो
जी, मैं तो आपसे सवाल कर रही हूं कि कल ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जरदारी साहब से राब्ते हो रहे हैं, नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जरदारी साहब तो हमें गालियां दे रहे हैं, किसी को खुश करने के लिए हम उनसे क्यों राब्ते करेंगे, तो हो क्या रहा है?
जी बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये नहीं कहा कि राब्ते हो रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि मैंने राब्ते करने की कोशिश की और उनका अपना भी एक इशू था, वो वकील करना चाहते थे, उनके जो खालाजाद हैं वो फारूक एच नाइक साहब, तो उसके लिए वो उनसे वो वकील करना चाहते थे, तो बकौल उनके कि आसिफ जरदारी साहब ने मना किया।
जी। ठीक।
तो अब मसला ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब को मियाँ साहब ने राब्ते करने के लिए कहा था या नहीं कहा था, ये तो बात उन्होंने नहीं बताई ना। और उनका एक एक लिंक है, उनके वकील से उनकी रिश्तेदारी है, तो वो उनसे करते रहते होंगे राब्ते, और अगर वो नहीं हुए बावजूद तो मतलब कि अब वो मियाँ साहब ने अगर नहीं कहा कहा उन्हें या कहा है, तो फर्ज करें कहा भी है, तो मेरा ख्याल है कि डेमोक्रेटिक और पॉलिटिकल लोग इस तरह के जवाब देते नहीं है जैसे आसिफ जरदारी साहब दे रहे हैं, और उन्हें सियासी मामलात को सियासी लिहाज से ही कंडक्ट उसका होना चाहिए, वरना उनको लोग सियासी समझेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
वैसे भी वो कोई ज्यादा बहुत ज्यादा सियासत में तो नहीं रहे, कभी किसी तहरीक में हिस्सा नहीं लिया उन्होंने, मोहतरमा भी सियासत से उन्हें बहुत दूर रखा करती थी, तो शायद ये वजह है कि वो सियासी बातों का गैर सियासी जवाब देते हैं।
हम्म। मुशाहिद साहब, नवाज शरीफ साहब ने तो आधी बात की है, लेकिन हम आपसे पूरी बात जानना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी का भी ये सवाल है। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि किसी और को खुश करने के लिए जरदारी साहब मुझे गालियां देते हैं। पीपल्स पार्टी भी सवाल कर रही है, मेरा भी आपसे सवाल है, आप सीनियर रहनुमा हैं नून लीग के, कि किसको खुश करने के लिए नवाज शरीफ साहब का इशारा किसकी तरफ था, कि किसको खुश करने के लिए वो नवाज शरीफ साहब को गालियां दे रहे हैं?
देखिए, बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 28 जुलाई तक पाकिस्तान के ऐसे प्राइम मिनिस्टर थे कि जिनको तकरीबन टू थर्ड मेजॉरिटी हासिल थी, एक बात। दूसरी बात यह है कि उन्होंने जो पाकिस्तान की मईशत को उठाया, जिस तरह से गिरी हुई मईशत को, जब वो आए तो उस वक्त इस मुल्क में बिजली नहीं थी, गैस नहीं थी, पेट्रोल पंपों पे लाइनें लगी हुई थी, घरों के चूल्हे बुझे हुए थे, बच्चों को सुबह नाश्ता नहीं मिलता था, और और बहुत सारे यानी कि हर शोबा है जिंदगी में यानी कि एक तबाही और बर्बादी का आलम था। सवा चार साल में मियां नवाज शरीफ ने as prime minister table turn कर दी, और इसको हम नहीं कह रहे कि दुनिया भर कहती है, और फिर जो जितने भी इंडिकेटर्स हैं इकोनॉमिक वो भी कहते हैं, आज भी कह रहे हैं।
हम्म। सर, ये तो आप हुकूमती कारकर्दगी की बात कर रहे हैं ना, ये करने चलेंगे तो फिर बहुत लंबी हो जाएगी। मैं तो मुख्तसर शॉर्ट एंड सिंपल क्वेश्चन कर रही हूं कि किसको खुश करने के लिए इशारा किसकी तरफ था नवाज शरीफ साहब?
मैं उधर भी आ रहा था, मैं मैंने आपके सवाल को इग्नोर नहीं किया, आप फिक्र नहीं कर रहे। मैं ये कह रहा हूं कि इस तरह के आदमी को वज़ीर आज़म की सीट से हटा दिया गया।
ओके।
ठीक है, और इसमें आसिफ जरदारी साहब को बजाय डेमोक्रेसी के साथ खड़े होते एक अनडेमोक्रेटिक तरीके से जो कुछ हुआ पिछले डेढ़ साल पनामा पनामा होता रहा और उसके बाद अकामा जिसका कोई वजूद ही नहीं था, दस हजार दिरहम की बात में उन्हें हटा दिया गया, जिसकी वजह से अरबों रुपए का नुकसान हो गया पाकिस्तान का।
हम्म।
तो वो कुछ लोग ये काम करना चाहते थे ना, और उन्हीं के कहने पे हो सकता जरदारी साहब ने ये किया हो, तो बगैर वरना मुझे आप एक बात।
ठीक है। मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आप भी कह रहे हैं कुछ लोग, नाम आप भी नहीं ले रहे और मेरे इस सेगमेंट का टाइम खत्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान नून के सीनियर रहनुमा मुशाहिदुल्लाह खान साहब भी नाम नहीं ले रहे थे, लेकिन बहरहाल प्रोग्राम में लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो पीपल्स पार्टी से बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि क्या आसिफ अली जरदारी नवाज शरीफ को गालियां दे रहे हैं और यह सवाल भी करेंगे कि क्या सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई ओपन होनी चाहिए। Stay with us. Ji, welcome back after the break. और इस सेगमेंट में बात करेंगे कि क्या आसिफ अली जरदारी किसी और को खुश करने के लिए नवाज शरीफ को गालियां दे रहे थे और क्या इस सूरत हाल में नवाज जरदारी मुलाकात का या पैचअप होने का कोई इम्कान है। एहतसाब अदालत में पेशी के मौके पे आसिफ अली जरदारी साहब पे कड़ी तनकीद करके नवाज शरीफ साहब ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। उन्होंने कहा है कि जरदारी साहब उन्हें गालियां देते हैं किसी को खुश करने के लिए, इसलिए जरदारी साहब से राब्ते क्यों होंगे। सवाल करेंगे इस सेगमेंट में पीपल्स पार्टी से कि आखिर जरदारी साहब क्या नवाज शरीफ साहब को गालियां देते हैं किसी को खुश करने के लिए, और यह भी सवाल करेंगे कि इस सूरत हाल में क्या नवाज जरदारी राब्तों को आ, कोई इम्कान है कि वो दोबारा से रिस्टोर हो सकें। लेकिन पहले आपको एक छोटी सी रिपोर्ट दिखाएंगे कि आखिरी राब्ते खराब कैसे हुए।
हसन भाई मेरे बेटे की तरह हैं, उसको और आने वाले कल में बिलावल को, बख्तावर को, उनको पता हो कि हमारे ताल्लुकात किस तरह हैं और किस तरह रखने हैं।
जमहूरियत के नाम पर बनने वाले दो सियासी भाई आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ, जिनमें कभी कुर्बतें थीं। पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत का पहली मर्तबा इंतकाल इख्तिदार भी इसी सियासी मोहब्बत का शाखसाना था।
Muhammad Nawaz Sharif,
Do solemnly swear
do solemnly swear
that I am a Muslim
That I am a Muslim.
And believe in the unity and oneness of Almighty Allah.
सियासी बसालत पर मसलिहतों के खेल के माहिर आसिफ अली जरदारी को फ्रेंडली ओपोजिशन का ताना मिलता रहा, तो दूसरी तरफ मियां साहब मिसाक जमहूरियत याद दिलाते ना थकते। तहरीक इंसाफ के धरनों का जोर हो या सानहा मॉडल टाउन, जमहूरियत बचाने को पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ दिखाई दी। फिर पनामा की गर्दाब ने सब कुछ बदल डाला। बात जब करप्शन की निकली तो फिर दूर तलक चली गई। कल के सियासी दोस्तों को ना मिसाक जमहूरियत याद रही ना ही वादे। मुश्किल में फंसे मियां साहब भी रद्द अमल देते दिखाई दिए। कहते हैं बुरे वक्त में अपने भी साथ छोड़ देते हैं और मुफाहमत की सियासत शायद मफाद की सियासत बन जाया करती है।
इस पर छोटी सी रिपोर्ट आपने देखी, इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नैयर बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम नैयर बुखारी साहब। और हमने एक छोटी सी रिपोर्ट भी दिखाई है कि नवाज जरदारी राब्ते कितने अच्छे, दोस्ती, भाइयों के दरमियान ताल्लुकात, बड़ा भाई छोटा भाई, ये सारी सिचुएशन अब यहां तक पहुंच गई कि नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि आसिफ जरदारी किसी को खुश करने के लिए गालियां देते हैं।
शुक्रिया। मियाँ नवाज शरीफ आजकल बौखलाहट का शिकार हैं और वो जो पॉलिटिकल पार्टीज या पॉलिटिकल लीडरशिप जो क्रिटिसिज्म करती है उसको गालियों की शक्ल में वो ले रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने ना पहले गालियां दी हैं ना अब वो गालियां देते हैं। इनका जो पास्ट परफॉर्मेंस है और कंडक्ट है उसको आप सामने देख लें कि जब पाकिस्तान क्राइसिस में था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत के बाद, तो उस वक्त ये तो इलेक्शन को बायकॉट कर रहे थे, लेकिन जरदारी साहब समझते थे कि पॉलिटिकल प्रोसेस के लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ का इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है। और फिर आ, एक दोस्ती का हाथ भी बढ़ा, कोलिशन गवर्नमेंट भी बनी, लेकिन कुछ अरसे बाद ये छोड़ के चले गए। और उस अरसे के बाद जिस अंदाज से मियाँ साहब का कंडक्ट था और मियाँ साहब के छोटे भाई का जो कंडक्ट था और जिस तरह वो मलाइन भी करते थे, एक्यूज़ भी करते थे, लेकिन जरदारी साहब ने कभी वैसे रिस्पॉन्ड नहीं किया। और हम ये समझते थे कि इस सिस्टम की कंटिन्यूटी के लिए टॉलरेंस और रेस्ट्रेंट बहुत ज़रूरी है। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब को जब मदद की ज़रूरत पड़ती थी तो आसिफ अली जरदारी साहब ने 2014 में सिस्टम को बचाने के लिए मदद भी की, पार्लियामेंट को बचाने के लिए मदद भी की, लेकिन अब ट्रस्ट डेफिसिट है। जरदारी साहब अब एतमाद नहीं करते मियाँ नवाज शरीफ पे और बाकी दीगर सियासी कुव्वतें भी भी मियाँ नवाज शरीफ पे एतमाद नहीं करती। जब इनको अपनी ज़ात के हवाले से ज़रूरत हो तो ये इस किस्म की गुफ्तगू करते रहे, लेकिन अपना प्रीवियस कंडक्ट देखें कि एक स्टेज में काला कोट पहन के और ये सुप्रीम कोर्ट चले गए और फिर कॉन्स्पिरेसीज जो हैं उसमें हमेशा ये शामिल रहे। इन्होंने सबसे पहली कॉन्स्पिरेसी तो 1988 में की जनाब मोहम्मद खान जुनेजो के खिलाफ। उसके बाद भी फिर ये कॉन्स्पिरेसीज करते रहे, इवन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के खिलाफ कॉन्स्पिरेसीज करते रहे, लेकिन अल्टीमेटली मोहतरमा शहीद ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को इंट्रोड्यूस भी किया, उस पर एग्री भी किया, लेकिन उनकी शहादत के बाद इनका कंडक्ट ऐसा था कि जिस पे हम ट्रस्ट नहीं कर सकते।
ये सब ये, ये सब चीजें नैयर बुखारी साहब, ये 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 सब चीजें ये सब चीजें तारीख का हिस्सा भी हैं। लेकिन इस वक्त जो सिनेरियो है, नवाज शरीफ साहब ने आज कह दिया कि कोई एनआरओ नहीं हो रहा, ना फौज के साथ ना अदलिया के साथ, इन्हीं दोनों इदारों के साथ एनआरओ की अफवाहें चल रही थी। लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं वो दिल में चाहते हैं कि जरदारी साहब से उनके राब्ते बहाल हो जाएं। जरदारी नवाज भाई भाई रहे हैं, तो क्या ये जुदाई खत्म हो सकती है? कोई इम्कान है मुलाकात का, बातचीत का, बात आगे बढ़ने का, या बिल्कुल नहीं है, टोटली not acceptable?
कतन कोई नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को और बिलखुसूस आसिफ अली ज़रदारी साहब को कतन कोई एतमाद नहीं है इन पे।
Okay
और हम ये समझते हैं कि मियाँ साहब अभी जो मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं, उसमें तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने भी कहा कि मैं तो उनका फ़ोन सुनने को तैयार नहीं।
जी
आसिफ अली जरदारी साहब ने भी कहा कि ये अपने ज़ाती मफादत के लिए ये रजू करना चाहते हैं, लेकिन हम इस समझते हैं कि इस सिस्टम को कंटिन्यू रहना चाहिए और जो पॉलिटिकल प्रोसेस है उसमें रुकावट नहीं आनी चाहिए, और उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलीव करती है और उस पर अमल भी करती है कि हम समझते हैं कि इस मुल्क के मसाइल का हल जमहूरियत में है और जमहूरी इदारों का इस्तेहकाम हम चाहते हैं।
नैयर साहब, एक आखिरी सवाल जो कि आज नवाज शरीफ साहब ने एक नई बहस छेड़ दी है, एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई जो है वो ओपन होनी चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौकिफ है कि ये कार्रवाई ओपन होनी चाहिए?
देखिए जी, पहले तो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की प्रोसीडिंग्स हमेशा इन कैमरा रहती थी और इस बारे में एक पिटीशन भी सुप्रीम कोर्ट में एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उन्होंने भी फाइल की हुई है। और जब किसी के खिलाफ एक्विजिशन आती है <clears throat> तो उस एक्विजिशन को डिफेंड करने का उनका भी हक बनता है। आ, और जो नेशनल सिक्योरिटीज इशू हैं या नेशनल इंटरेस्ट के इशूज इस किस्म के हैं कि जिनको अफशा करना आ, मुल्क के मफाद में नहीं, उसके बारे में तो आप ये कदगन ज़रूर लगा सकें। लेकिन अगर पॉलिटिशियंस की जो प्रोसीडिंग्स हैं, जो उनकी अकाउंटेबिलिटी है, उसके बारे में अगर ओपन ये प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं तो इसमें कोई हरज भी नहीं है। अगर किसी जज के खिलाफ कोई एक्विजिशन है तो पब्लिक should know it, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन क्योंकि एक सिस्टम बड़े अरसे से चल रहा है कि उनकी प्रोसीडिंग्स जो हैं इन कैमरा रहती रही हैं और उन अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस भी अंडर लॉ वो करते रहे और even for that matter for arm forces का भी।
लेकिन in principle People's Party admit करती है, एंडोर्स करती है, in principle People's Party endorse करती है कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई ओपन।
देखिए जी,
और आपने आर्म्ड फोर्सेस की बात भी कर दी।
इसमें ओपन देखें ना, कोई कोई ये एडवर्सली क्या इफेक्ट करती है। देखिए आर्टिकल 19 ए जो है एक्सेस, वो तो one can seek information from anything which is in the public interest. तो इसमें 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 अगर पब्लिक इंटरेस्ट की बात है तो इसमें कोई हरज भी मैं नहीं समझता, लेकिन क्योंकि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के रूल सुप्रीम कोर्ट ने खुद बनाए हुए हैं, they can look into it. और क्योंकि अभी अल्टीमेट डिसीजन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में मामला पेंडिंग पड़ा हुआ है, एक पिटिशन पेंडिंग पड़ी हुई है, इस पे बार्स के रेजोल्यूशंस भी आए हैं रिसेंटली। एक इस्लामाबाद बार का रेजोल्यूशन मैं देख रहा था, वो भी रेजोल्यूशन आया हुआ है कि जी ये ओपन होनी चाहिए, और अगर पब्लिक एट लार्ज को पता चल जाए कि किसके खिलाफ क्या एक्विजिशन है और फिर कैसे प्रोसीडिंग्स हो रही है, तो इसमें हर्ज क्या है।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीनियर मरकजी रहनुमा नैयर बुखारी साहब हमसे बात कर रहे थे। प्रोग्राम में लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे कि नून लीग खैबर पख्तूनख्वा में तो जलसे अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने जा रही है, लेकिन पीटीआई के पंजाब में जलसे उसे लगता है कि धरना तीन की तैयारी है। ऐसा क्यों है, बात करेंगे ब्रेक के बाद। Stay with us. Ji, welcome back after the break. और इस सेगमेंट में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालिक, जिसने अपने जलसों का एक नया सिलसिला शुरू कर दिया है, लेकिन नून लीग को खदशा है कि तहरीक इंसाफ के जलसे कहीं धरना थ्री की पेशबंदी तो नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज कोट अद्दू में एक अच्छा सियासी जलसा किया है, एक अच्छा सियासी पावर शो का मुजाहरा किया है। कल धोरकोट में आ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बहुत बड़ा जलसा किया था। इमरान खान साहब की तकरीरें वो भी आप सब कुछ सुन चुके हैं। उधर नून लीग अपनी अवामी राब्ता मुहिम खैबर पख्तूनख्वा में शुरू करने जा रही है, लेकिन अहसन इकबाल साहब ने आज एक हैरत अंगेज ट्वीट की है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में जलसे कर रही है, अच्छे जलसे कर रही है, बड़े जलसे कर रही है, तो अहसन इकबाल साहब को खदशा है कि कहीं तहरीक इंसाफ के ये जलसे किसी धरना थ्री की पेशबंदी तो नहीं है। ट्वीट उन्होंने की है कि शायद डेमोक्रेसी को, जमहूरियत को एक बार फिर डीरेल करने के लिए तहरीक तहरीक इंसाफ के ये जलसे जो हैं धरना तीन की पेशबंदी हैं। सवाल ये पैदा होता है कि जब नून लीग खुद अपनी अवामी राब्ता मुहिम खैबर पख्तूनख्वा में शुरू करने जा रही है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब में जलसों से परेशान या खौफजदा या खदशात का शिकार क्यों है? इसके अलावा जो नवाज शरीफ साहब ने आज बातें बोली हैं एहतसाब अदालत में पेशी के हवाले से, इन पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानेंगे। मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी रहनुमा जनाब नईमुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम नईमुल हक साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे।
वालेकुम अस्सलाम। आपका शुक्रिया बहुत बहुत।
कल धोरकोट में एक बड़ा जलसा, आज कोट अद्दू में एक बड़ा जलसा, ये क्यों कर रहे हैं आप पंजाब में बड़े बड़े जलसे? फिर कोई धरना तीन की तैयारी है?
देखिए, इंतखाबात का इनक़ाद जो है वो हमारे ख्याल में अगले साल छः महीनों के अंदर अंदर हो जाएगा, छः से आठ महीने तक।
ठीक,
और हम समझते हैं कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी क़ुव्वत की हैसियत से अब ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम पाकिस्तान के कोने कोने में जाकर उनको वो पैगाम पहुंचाएं जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत ज़रूरी है।
जी। ठीक,
और इस पैगाम का ताल्लुक़ हमारी पिछली हुकूमतों की करप्शन, इस निज़ाम की नाकामी और मौजूदा हुकूमत की उन साजिशों से है जो वो पाकिस्तान की अदलिया के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की अफवाज के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़ कर रही है।
ठीक।
और यही वो बुनियादी वजह है कि हम समझते हैं कि इस वक्त हुकूमत जो है ये लंगड़ा रही है, एक कठपुतली हुकूमत है। नवाज़ शरीफ साहब माजूल होने के बावजूद अहकामात जारी करते हैं। उनके जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के सरबराह थे फ़ाद हसन फ़ाद, वो अभी तक आ, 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 उनके अहकामात पर अमल करके हुकूमत को चलाने की कोशिश कर रहे हैं।
तो जब नईम साहब आप इस तरह की बातें करते हैं, आपसे मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह की बातें करती है तो शायद इसी वजह से नून लीग को खदशात खदशात होते हैं कि आप शायद हुकूमत गिराना चाहते हैं, जमहूरियत डीरेल करना चाहते हैं, कोई नया धरना लाना चाहते हैं।
नहीं, हम चाहते हैं कि हर चीज़ आइन के मुताबिक होनी चाहिए।
ठीक,
हम समझते हैं कि नवाज़ शरीफ की जो सियासी जमात है वो उनकी माजूली के बाद अवाम का एतमाद मुकम्मल तौर पर खो चुकी है।
हम्म,
इसका इजहार मुस्लिम लीग के अपने अंदरूनी इंतशार में नज़र आ रहा है। हम समझते हैं कि कौमी असम्बली के साठ से सत्तर अरकान ऐसे हैं जो इधर उधर देखने देख रहे हैं इनके मुस्लिम लीग के, और उनकी समझ में नहीं आ रहा कि अगला कदम किस जानिब उठाएं।
ठीक,
मुस्लिम लीग की इस वक्त क़यादत जो है उसमें भी जैसे कि आप जानती हैं उस पर मुबाहिसे हो रहे हैं और पार्टी इस हवाले से तकसीम हो चुकी है।
हम्म, ठीक,
और हुकूमत जो है, मैं आपको बताऊं कि एक मुजरिम वज़ीर ख़जाना जो इस वक्त पाकिस्तान से भाग चुके हैं, उसकी अदम मौजूदगी में इस वक्त पाकिस्तान शदीद इक़्तिसादी बहरान का शिकार है और शदीद सियासी बहरान भी इस वक्त मुल्क में जारी है।
हम्म, ठीक,
मगर क्योंकि इनकी हुकूमत है, ये कोशिशें कर रहे हैं, ये कवानीन ला रहे हैं कौमी असम्बली में, जहाँ पर इनकी अभी तक अक्सरियत है, कि किसी ना किसी तरीके से नवाज शरीफ के जो मुकदमात हैं वो ख़त्म हो जाएं।
हम्म,
नया नैब का जो एक कानून आ रहा है वो इसी की तरफ लेके जा रहा है, एहतसाब कानून।
एहतसाब कमीशन जो है,
इस साथ इन्होंने अब नई एक चीज़ लेकर आए हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान की जो मैक्सिमम एज होती है वो पैंसठ से घटाकर बासठ कर दी जाए, ताकि जो वो सीनियर जज साहिबान जिन्होंने इनके खिलाफ वोट दिए हैं वो फौरी तौर पर फारिग हो जाए।
आज नवाज शरीफ साहब ने एहतसाब अदालत में पेशी के वक्त ये भी कहा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो कार्रवाई है उसको ओपन होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पे क्या मौकिफ है? ओपन होनी चाहिए कार्रवाई?
हमने इस पर अभी तक गुफ्तगू नहीं की, मगर मैं समझता हूँ कि और ये हमारी सोच है पार्टी की, कि जितने भी भी हुकूमती मामलात हैं आ, उनको अवाम से पोशीदा नहीं रखना चाहिए, अनलेस या तो वो स्टेट की सिक्योरिटी के हवाले से हो, जैसे पाकिस्तानी अफवाज हैं, हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम है वगैरह वगैरह, वो तो बात बनती है।
हम्म ठीक, नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से। जी
मगर अगर उनका ताल्लुक़ अवाम की फलाह और बहबूद से है, अगर उनका ताल्लुक़ अदलिया के, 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 की, की इंतज़ामिया से है, अदलिया की ज़िम्मेदारियों से है या हुकूमत की ज़िम्मेदारियों से है, तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोई हर्ज नहीं कि तमाम हक़ाइक़ जो उनकी मीटिंग में होते हैं, बशर्ते के वो सीक्रेट ना हो।
तो यानी कि आप एग्री करते हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई ओपन हो जानी चाहिए, कोई इसमें हर्ज नहीं है।
नहीं, मैं नहीं नहीं वो नहीं वो तो फिर कैबिनेट की जो मीटिंग होती है इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी की, उसकी भी ओपन होनी चाहिए, उसको भी टेलीवाइज करना चाहिए। इस तरह तो बेशुमार चीज़ें हैं।
हम्म
इस पर बहस, कौमी बहस की ज़रूरत है कि वो कौन से शोबे हैं पार्लियामेंट, वो कौन से कौमी ज़िंदगी के शोबे हैं या हुकूमत के शोबे हैं जिनकी कारकर्दगी को मुकम्मल तौर पर अवाम के सामने लाने की ज़रूरत है।
पार्लियामेंट में डिबेट लानी चाहिए। हाँ।
हमने बारहा देखा है, ये नवाज शरीफ हुकूमत और इससे पहले पाकिस्तान पीपल पार्टी की हुकूमत, कि उन्होंने अवाम से बड़ी अहम चीज़ें छुपाने की कोशिश की है, करप्शन छुपाने की कोशिश की गई है।
हम्म हम्म
करप्शन के हवाले से अब जैसे खुर्शीद शाह साहब हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं कौमी असम्बली के, मगर पिछले चार साल में इन्होंने, इनको पता है, पूरी कौम को पता है कि पीपल पार्टी का जो दौर इक़्तिदार था 2008 से 2013 तक, उसमें कितनी करप्शन हुई, मगर उसके मुतालिक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में नेशनल असेंबली में जो है खुर्शीद शाह साहब ने कभी कोई इंक्वायरी होने नहीं दी।
हम्म हम्म
इसी तरीके से मौजूदा हुकूमत के भी जो जो करप्शन पर इल्ज़ामात हैं और जो इसके करतूत हैं, उन पर भी पर्दा डाला जा रहा है,
उधर उधर सिंध असेंबली में वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब जो हैं, चंद दिन पहले उन्होंने फ्लोर ऑफ the house पे कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एम पी एज हैं वो जिस तरह से अपने रिश्तेदारों के लिए इलीगल कॉन्ट्रैक्ट्स लेते हैं, ठेके लेते हैं, उसकी तफसीलात भी मैं सामने लाऊंगा। तो सिंध में वो पीटीआई पे करप्शन का इल्जाम लगाता है,
उनको लानी चाहिए। अगर अगर मुराद अली शाह इन तफसीलात को सामने नहीं ला रहे और अगर कोई इलीगल काम हमारे एम पी एस कर रहे हैं, तो मुराद अली शाह का फ़र्ज़ है कि उनके खिलाफ एक्शन लें। अगर वो एक्शन नहीं लेते हैं तो वो अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और कौम से गद्दारी कर रहे हैं।
इन्वेस्टिगेट कर। Okay ओके दैट्स फाइन. अच्छा, कमिंग बैक टू नवाज शरीफ की बातें, आज उन्होंने दो तीन चीजें ऐसी छेड़ दी हैं। एक तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, जिसपे आपने कहा कि जो भी मामलात इस तरह के हों पार्लियामेंट में डिबेट लाई जाए कि क्या क्या मामलात ओपन होने चाहिए, अवाम के सामने आने चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इमरान खान साहब ने भी इंटरव्यू दिया था दो दिन पहले आज को, वहां पर भी उन्होंने कहा कि एनआरओ नहीं होने देगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी किस्म का, किसी भी फरीक के साथ। वो नवाज शरीफ साहब ने आज क्लियर कर दिया, उन्होंने कहा कि कोई नया एनआरओ नहीं होने जा रहा। तो अब पीटीआई मुतमईन है?
देखें, जहां तक इमरान खान साहब ने एनआरओ की बात की थी, इस वक्त आप जानती हैं कि शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी एक हुदैबिया का केस है जो अभी शुरू नहीं किया गया।
हम्म जी।
इसी तरीके से हम ये जानते हैं, कौम भी जानती है कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से ऐसे राब्ते किए जा रहे हैं कि उनको मुस्तकबिल के लिए कुछ तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो सके, जो मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात में मुमकिन इसलिए नहीं होगा।
हम्म ये राब्ते किससे हो रहे हैं?
ये राब्ते समझ लें किससे हो रहे हैं, वो लोग जो इन मामलात पर असरअंदाज हो सकते हैं।
इस वक्त तो दो ऐसे फरीक हैं,
<coughs> बस जो आप सब, हाँ, मैं नाम नहीं लूंगा, मैं नाम नहीं लूंगा, आ, मगर आ, इस वक्त पाकिस्तान में जो अहम कौमी इदारे हैं जिनका पाकिस्तान की कौमी ज़िंदगी पर मामलात पर एक असर होता है, नवाज शरीफ की नवाज शरीफ नून के बाकायदा राब्ते हैं।
बरास्ता पिंडी या बरास्ता शाराए दस्तूर, और आप कह रहे हैं कि नून लीग के राब्ते हैं। ओके।
ये इनकी पूरी कोशिश है कि किसी ना किसी तरीके से इनका मुस्तकबिल तबाह होने से बच जाए।
ओके।
और उस सिलसिले में इन्होंने जैसा कि पहले भी एक समझौता किया था मुशर्रफ साहब के ज़माने में, अब भी ये अपने मुस्तकबिल को संवारने के लिए या अपनी औलाद को वो अपना इक़्तिदार मुंतकिल करने के लिए ये हर मुमकिन कोशिश करेंगे।
हम्म हम्म
मगर मुझे नहीं लगता कि इस वक्त पाकिस्तान की जो कौम है, पाकिस्तान के जो कौमी इदारे हैं, वो इनकी जो ख़ताएँ हैं, इनके जो गुनाह हैं, इनके पर जो इल्ज़ामात हैं, उनको माफ़ कर देंगे।
हम्म
मैं समझता हूँ कि बहुत जल्द ख़ास तौर पर नैब की अदालतों में जो केसेस केसेस चल रहे हैं, आ, ये इनको बहुत जल्द अपने अख्ताम तक पहुँच जाना चाहिए और जो भी सज़ा इसमें आयद होती है मुजरिमों पर वो अनाउंस हो जानी चाहिए।
ठीक, ओके। चूंकि नईम साहब मेरे पास टाइम खत्म हो रहा है तो वन लास्ट क्वेश्चन, इन सारे मामलात से हटके, आज चूंकि तीन नवंबर था, दस साल हो गए 2007 की इमरजेंसी को, तवक्को की जा रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने आएगा या इमरान खान साहब जो आज कोट अद्दू में जलसा कर रहे थे वहां पे कुछ बात करेंगे, लेकिन कोई बात ऐसी नहीं की गई।
मेरा ख्याल है ये
इमरजेंसी के हवाले से, डिक्टेटरशिप के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं की गई।
आ, आ, सच्ची बात तो ये है कि मुझे भी इसका एहसास नहीं था, आपने याद दिलाया कि तीन नवंबर में आज से दस साल पहले क्या हुआ था। देखिए, जनरल मुशर्रफ ने पाकिस्तान का आइन दो दफ़ा तोड़ा और उनको तो चाहिए था कि कानून जो है वो अपनी पूरी आ, आ, इस हवाले से कार्रवाई मुकम्मल करता।
हम्म हम्म
अगर उनको सज़ा भी हो जाती तो उनको माफ़ भी किया जा सकता था, मगर कानून की कार्रवाई होनी ज़रूरी थी। जो ये नवाज शरीफ की कमज़ोरी है कि उन्होंने मुशर्रफ साहब को बाहर जाने दिया मुकदमा मुकम्मल किए बगैर।
आप आपके सवाल, आपके जवाब से मुझे एक सवाल आखिरी, मेरे पास टाइम बहुत कम रह गया। आपने कहा कि अगर जनरल मुशर्रफ को सजा हो जाती तो उन्हें माफ भी किया जा सकता था, तो अगर नवाज शरीफ को सजा हो जाती है तो उन्हें माफ करेंगे आप?
नहीं नहीं, मैं इसमें मैं ये कह रहा हूँ कि कानून इस बात की, इस कानून में पाकिस्तान के आइन में इस बात की गुंजाइश है कि सदर पाकिस्तान के पास इख्तियारात हैं कि वो बड़ी से बड़ी सज़ा को मंसूख कर सकता है।
तो नवाज शरीफ को अगर सजा होती है तो उन्हें भी माफ किया जा सकता है।
मैं समझता हूँ नवाज शरीफ के जो को के भी जराइम है ना, वो नाकाबिल, और उसकी वजह यह है कि इन्होंने तीस
आपके नज़दीक जनरल मुशर्रफ को माफी मिल सकती है, नवाज शरीफ साहब को नहीं मिल सकती।
जनरल मुशर्रफ इस पर एक मैं समझता हूँ तफसील, मैं इस वक्त आपका जवाब इसलिए नहीं दूंगा कि ये <laughs> इस पर एक ऐसी तफसीली बहस की ज़रूरत है, इसमें बहुत सारे प्रोज एंड कॉन्स हैं। इस वक्त कौम का मुतालबा ये है, कौम का मुतालबा ये है कि नवाज शरीफ को सज़ा मिलनी चाहिए।
ठीक
इन्होंने जिस तरीके से कौम को लूटा है, कौम से झूठ बोला है, ये सज़ा के मुर्तकिब हैं।
ठीक ठीक। टाइम मेरे पास खत्म हो गया, वरना ये आपने आखिर में बड़ी जबरदस्त बात छेड़ दी थी कि जनरल मुशर्रफ को माफी मिल सकती है, नवाज शरीफ को नहीं मिल सकती।
नहीं नहीं नहीं, मैंने कहा कि ये ये तो आ, मिल नहीं सकती, ये कानून में गुंजाइश है।
But thank
नवाज कानून के तहत तो नवाज शरीफ को भी मिल सकती है, और यहाँ पे अफवाहें आ रही हैं कि उनके सदर ममनून हुसैन उनको माफ कर सकते हैं, ये भी अफवाहें उड़ रही हैं।
okay fine, okay fine, thank you so much Naeem ul Haq साहब। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।